सभी लोग जिनका हर महीने सैलरी आता है, पेमेंट आता है, जो कमा रहे हैं, उनके लिए ज़रूरी है कि mutual fund में इन्वेस्ट करें। किसी भी mutual fund का कोई भी सजेशन नहीं है कि यहाँ पर इसमें करें इसमें करें, क्योंकि बहुत से mutual fund है जो 12 परसेंट से ऊपर देते हैं, बहुत से mutual fund है 12 परसेंट, पंद्रह परसेंट के लगभग देते हैं, जिसमें कि अलग अलग mutual fund है तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये एक तरह से हर महीने ऑटो डेबिट कर दें ताकि जो भी सैलरी आती है, तनख्वाह आती है, तो तारीख फिक्स होती है, उस तारीख को अकाउंट से कट हो जाएँगे। चाहे एक हज़ार हर महीने करें, दो हज़ार से शुरू करें, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार हर महीने फिक्स करते हैं। जो अमाउंट किसी mutual fund में तो हर महीने खाते से ऑटोमेटिक कट हो जाएगा, तो उस पर बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता है, जिसमें कि ये देख सकते हैं बावन हज़ार चार सौ पचास रुपये इन्वेस्ट किए हैं टोटल। हर महीने जो कटते हैं मेरा अमाउंट आठ हज़ार पाँच सौ के समथिंग कटता है। अभी अभी और ज़्यादा किए हैं मैंने, बाकी पहले ये छः सात हज़ार कटते थे, अभी आठ हज़ार पाँच सौ कटते हैं टोटल हर महीने। ये दो तीन महीने से ज़्यादा कर दिए हैं, बाकी पाँच छः महीने का ही अमाउंट है, तो बावन हज़ार चार सौ पचास है। इससे फ़ायदा ये हुआ कि अभी बासठ हज़ार से भी ऊपर हो गया है अमाउंट। धीरे धीरे करके इसका जो बेनिफिट है, कभी भी इमरजेंसी में निकालना हो तो निकाल सकते हैं, कभी भी बंद करना हो तो कर सकते हैं। mutual fund में ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए। पाँच साल, दस साल या पंद्रह साल बाद इसका बेनिफिट मिले, मिलेगा, कुछ दिनों के लिए नहीं। अगर कोई छः महीने या दो चार महीने करना चाहता है तो उसके लिए मतलब नहीं है mutual fund का, लेकिन लंबे टाइम पाँच साल दस साल बाद इसका फ़ायदा दिखेगा, खुद देखेंगे, क्योंकि अभी से फ़ायदा दिखने लग गया है, जिसमें कि नौ हज़ार आठ सौ नौ, दस हज़ार के समथिंग अमाउंट फ़ायदा बेनिफिट मिल चुका है। तो कभी भी निकाल सकते हैं, कभी भी वापस बंद कर सकते हैं, एक हज़ार हर महीने भी कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा तो कोई सीमा नहीं है। इसीलिए mutual fund में ज़रूर लगाएं। सजेशन नहीं है कि कौन से mutual fund में लगाएं, लेकिन ज़रूर लगाएं।